हेलो स्टूडेंट, आज हम कक्षा सातवीं का एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर फाइव, कोष्टकों का प्रयोग। मैं हूं parmanand patel, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN PATEL Classes पर। तो आइए देखते हैं कोष्टक का प्रयोग। जैसे कि इस चैप्टर में जो है हम कोष्टक के प्रयोग के बारे में जो है जानेंगे। वैसे कोष्टक कौन-कौन से होते हैं सबसे पहले तो हम यही समझ लेते हैं। तो कोष्टक जो है मूल रूप से तीन प्रकार के हैं। एक तो है छोटा कोष्टक, दूसरा होता है सर्पाकार कोष्टक, इसको जो है सर्पाकार कोष्टक या फिर बोला जाता है मंझला कोष्टक या फिर कहा जाता है धनु कोष्टक। तो यहां पर जो है सर्पाकार कोष्टक के नाम से ज्यादा जाना जाता है। ये हो गया आपका छोटा कोष्टक, ये हो गया सर्पाकार कोष्टक और ये हो जाता है आपका बड़ा कोष्टक। और इसके पहले भी एक होता है जिसको हम लोग बोलते हैं डंडाकार कोष्टक, डंडाकार कोष्टक या फिर इसको बार भी कहा जाता है। तो ये जो कोष्टक हैं, इन कोष्टकों का प्रयोग कहां पर हम करते हैं और किस प्रकार करते हैं, इस चैप्टर में जो है हम लोग सीखने वाले हैं। इसके लिए जो है कोष्टक का प्रयोग हमको क्यों करना होता है, इसके लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं गीता नाम की एक लड़की है जो कि दो सौ रुपए लेकर बाजार जाती है। बाजार जा करके जो है वो जो है साठ रुपए का बिस्किट खरीदती है, चालीस रुपए का चॉकलेट खरीदती है और शेष पैसे जो है अपने पास रखती है। तो उसके पास जो है शेष कितना जो है रुपया बचा, शेष रुपए उसके पास कितने हैं। अगर हम इस प्रश्न को हल करने का प्रयास करें तो यहां पर पहला तरीका तो ये हो सकता है कि दो सौ रुपए कुल है उसके पास, साठ रुपए का जो है बिस्किट ले लेती है, तो बिस्किट ले ली तो उसको जो है घटा देंगे, शून्य में शून्य घटाओगे तो शून्य, यहां से एक उधार लोगे दस, दस में छह घटाओगे चार और यहां बचेगा एक, यानी कि अब उसके पास बिस्किट खरीदने के बाद कितना बचता है, एक सौ चालीस रुपए।
उसके बाद चालीस रुपए का जो है वो फिर से चॉकलेट खरीद लेती है, तो इसको भी हमको घटाना पड़ेगा। तो अब उसके पास जो है कितना राशि बच जाता है, सौ रुपए। यानी कि बिस्किट और चॉकलेट दोनों खरीदने के बाद जो है गीता के पास जो है सौ रुपया बचता है। तो एक तरीका तो ये हो गया। इसी को क्षैतिज रूप में अगर हम लोग लिखते तो दो सौ ऋण साठ ऋण चालीस बराबर लिख देते सौ रुपए। एक तरीका जो है ये हुआ कि आप दो सौ रुपए में पहले साठ रुपए को घटाए, जो आया उसमें फिर चालीस रुपए को घटाए, या ऐसा भी बोल सकते हैं कि दो सौ में हम साठ को घटाए और चालीस को घटाए। एक तरीका ये था। दूसरा तरीका हमारा ये हो सकता था कि जो जो खर्च की है, जैसे साठ रुपए जो है बिस्किट के लिए और चालीस रुपए जो है चॉकलेट के लिए, इन दोनों को पहले जोड़ देते, ये हो जाता सौ रुपए। अब इसके बाद उसके पास शेष कितना राशि बचा उसमें हम क्या करते, दो सौ में ये सौ को घटा देते, तब हमको कितना प्राप्त होता, सौ रुपए। दोनों ही कंडीशन में उसके पास जो है सौ रुपए ही बच रहे हैं, लेकिन लिखने का तरीका जो है थोड़ा सा अलग हो रहा है दोनों में। जैसे यहां पर होता है दो सौ ऋण साठ ऋण चालीस, और इसको अगर हम लोग लिखेंगे एक लाइन में तो क्या लिखेंगे, दो सौ ऋण साठ धन चालीस बराबर सौ। अब इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर हमने साठ और चालीस दोनों को घटाया, जबकि यहां पर हमने साठ और चालीस दोनों को जोड़ दिया और जो आया उसको जो है दो सौ में घटाया है। तो यहां पर जो है हल करने का जो तरीका बदल जाता है उसी को यहां पर हम लोग ब्रैकेट के रूप में या कोष्टक के रूप में जो है दर्शाते हैं और हल करते हैं। यहां पर जो है कुछ प्रश्न दिया गया है, निम्न कथनों को कोष्टक का प्रयोग करके लिखिए। तो इसको देख करके जब हम कोष्टक का प्रयोग करके लिखेंगे तो कुछ कुछ जो है आपको थोड़ा सा क्लियर होना शुरू हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पर कोष्टक का प्रयोग क्यों करते हैं ये जो है अभी तक हमने देखा है। अब यहाँ पर जो कथन दिया गया है उसको हम कोष्टक के रूप में जो है प्रयोग करके लिखेंगे। आइए कैसे, दस और दो के अंतर, अंतर मतलब क्या होता है, घटाना। तो यहां पर स्पष्ट बोल रहा है कि दस और दो का अंतर यानी कि दस ऋण दो, क्योंकि दस और दो के बीच में ऋण लगाएंगे तब वो किसको प्रदर्शित करेगा, अंतर को प्रदर्शित करेगा। को तीन तीस से, तो यहां पर आएगा तीस से भाग दिया जाए, ये तीस से इसको हम भाग देंगे। अब यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूजन ये है, दस ऋण दो भागित तीस अगर मैं कर देता हूं तो तीस का भाग केवल दो के साथ होगा, ये दस ऋण दो के साथ नहीं हो रहा है, तो यहां पर ये आ जाएगा आपका कोष्टक में। तो ये कोष्टक में दर्शा दिए तो क्लियर हो गया कि 10 और 2 का अंतर ये इतना जो है एक साथ प्रदर्शित करेगा 10 और 2 के अंतर को, और इसको 30 से भाग देना है, इसलिए हमने क्या लिख दिया, भागित 30। तो इस प्रकार से यहां पर छोटा कोष्टक का प्रयोग करके हमने लिख दिया। इसी में दूसरा देखते हैं, 12 और 5 के अंतर, तो यहां पर भी वही करेंगे, 12 और 5 का अंतर बोला गया है तो ऋण, ठीक, ये लगा देते हैं। 12 और 5 के अंतर का 27 से गुणा किया जाए। अब इसमें जो है 27 का गुणा कर दो, गुणित 27, तो ये गुणित 27 पीछे तरफ लिखोगे फिर भी चलेगा, या यहाँ पे सामने भी लिखोगे तब भी चलेगा। ये आपका बारह ऋण पांच, यहाँ पे गुणित सत्ताईस करोगे फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद देखते हैं तीसरा नंबर का, चार दशमलव पांच एवं दो दशमलव तीन के योग, तो चार दशमलव पांच और दो दशमलव तीन का योग बोल रहा है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, प्लस, योग के लिए प्लस हो जाएगा, में तीन दशमलव आठ का भाग दिया जाए, तो यहां पर क्या हो जाएगा, भाग। अगर हम ये कोष्टक को नहीं दर्शाते हैं तो तीन दशमलव आठ का जो भाग देंगे वो केवल दो दशमलव तीन के साथ हो जाएगा, ये दोनों के योग के साथ नहीं हो पाएगा। उसके बाद देखते हैं हम लोग चौथा, आठ बटे सत्ताईस में, ये देखो ये अलग कर दिया, आठ बटे सत्ताईस में दो बटे तीन एवं सात बटे पांच के योगफल, दो बटे तीन एवं सात बटे पांच के योगफल का भाग दिया जाए। इन दोनों के योग का भाग देंगे किसमें, आठ बटे सत्ताईस में। तो यहां पर आठ बटे सत्ताईस को भाग देना है किससे, दो बटे तीन और सात बटे पंद्रह के योगफल से। ये हो गया दो बटे तीन और सात बटे पंद्रह का योगफल, इससे भाग दे रहे हैं किसको, आठ बटे सत्ताईस को, ठीक। तो ये हो गया आपका ये पहला का जो है हम कथन को जो है कोष्टक का प्रयोग करके लिखे। दूसरा प्रश्न देखते हैं, निम्न कथनों को कोष्टक का प्रयोग करके लिखिए।
पंद्रह और सत्ताईस के योग में आठ तथा छह के अंतर का गुणा किया जाए। एकदम क्लियर है, पंद्रह और सत्ताईस का योग, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं पंद्रह धन सत्ताईस और कोष्टक में बंद कर दीजिए, पंद्रह और सत्ताईस का योग। उसके बाद बोला है आठ तथा छह के अंतर, तो यहां पर ले लेंगे आठ ऋण छह, तो ये हो गया आठ और छह का अंतर का क्या बोला गया है, गुणा किया जाए, तो बीच में कर दी हम गुणा। ये क्लियर। पिछले वाले में जो है एक कोष्टक लेना पड़ रहा था, यहां पर हमको दो लेना पड़ रहा है। दूसरा देखते हैं, सैंतीस एवं अट्ठाईस के गुणा में ग्यारह में उनतीस के भाग, देखो ये दोनों को पहले लिखते हैं, सैंतीस एवं अट्ठाईस के गुणा में, तो सैंतीस गुणित अट्ठाईस, ये दोनों का हमने गुणा कर दिया, सैंतीस एवं अट्ठाईस के गुणा में ग्यारह में उनतीस के भाग, ये ग्यारह को उनतीस से भाग दे दो, ग्यारह में उनतीस के भाग का योग किया जाए बोल रहा है, तो इन दोनों का योग यानी कि प्लस हो जाएगा। तीसरा वाला देखते हैं, आठ दशमलव चार पांच तथा छह दशमलव सात पांच के अंतर में, अंतर यानी कि घटाना, तो आठ दशमलव चार पांच ऋण छह दशमलव सात पांच, ये हो गया दोनों का अंतर में तीन दशमलव दो एवं दो दशमलव चार के योग, तीन दशमलव दो और दो दशमलव चार का योग बोला जा रहा है, यानी कि यहां क्या आएगा, प्लस। ये आठ दशमलव चार पांच और छह दशमलव सात पांच का अंतर हो गया, ये जो है तीन दशमलव दो और दो दशमलव चार का योग हो गया, का गुणा किया जावे बोल रहे हैं, तो यहां पे दोनों के बीच में गुणा आ जाएगा। चौथा देखते हैं, पांच और ग्यारह के योगफल, तो यहां पर लिख देंगे पांच और ग्यारह, योगफल बोला है तो दोनों के बीच क्या आ जाएगा, प्लस, तो पांच और ग्यारह का योगफल के दुगुने, दुगुने मतलब यहां पर हम कितने का गुणा कर देंगे, दो का गुणा कर देंगे, दुगुने में से आठ और तीन के अंतर, इसमें जो है आठ और तीन का अंतर मतलब आठ ऋण तीन को घटाया जावे। अब घटाया जाए बोल रहा है तो यहां पे क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। पांचवा देखते हैं, चार बटे सत्ताईस एवं पांच बटे नौ के योग, तो चार बटे सत्ताईस और पांच बटे नौ का योग यानी कि प्लस कर देंगे, में सात बटे आठ का भाग, इसमें जो है भाग देंगे किससे, सात बटे आठ से। कोई दिक्कत नहीं, जैसा प्रश्न में बोला जा रहा है आप वही काम करते जाइए, आराम से बन जाएगा। छठवां देखते हैं, पांच एवं दस का योग कितना इजी है, पांच धन दस, तब तो होगा पांच और दस का योग। सात एवं तीन का अंतर, तो यहां पे हो जाएगा सात ऋण तीन, ये सात और तीन का अंतर, तथा आठ एवं पच्चीस के गुणा, तो यहां पर हम आठ गुणित पच्चीस कर देंगे तो आठ और पच्चीस का गुणा का आपस में योग, ये एक हो गया पांच और दस का योग, सात और तीन का अंतर, आठ और पच्चीस का गुणा, ये ये और ये आपस में योग बोल रहा है, तो ये सब के बीच में क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा। और इस प्रकार से सभी कथन का हमने कोष्टक का प्रयोग करके लिख लिया। इसके साथ ही प्रश्नावली पांच दशमलव एक कंप्लीट होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।